हेलो दोस्तों, SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप सभी पर माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। ईश्वर हमारे साथ हर वक्त संपर्क करना करता है और हर वक्त हमारे चारों ओर मौजूद रहता है और फिर भी उसकी विशाल मौजूदगी के बाद भी हमें उसका एहसास नहीं होता है। बहुत पूजा पाठ करके भी उसे भगवान की मौजूदगी पता नहीं चल पाती है और प्रभु का दर्शन ना होने से भक्त परेशान होने लगता है। इसका मुख्य कारण है कि हमें कुछ ऐसी सूक्ष्म बातों का, कुछ ऐसी बातों का संकेत नहीं होता है जिन संकेतों को ना समझने से हमारा संपर्क ईश्वर की ऊर्जा से नहीं हो पाता है। आज इस वीडियो से, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ऐसे पाँच संकेत बताऊंगी जिसमें से एक भी संकेत आपको मिलता है तो समझिए bholenath की असीम कृपा आप पर होने वाली है। हर वक्त bholenath आपके साथ हैं, आपके करीब हैं। इन संकेतों के मिलते ही आपको अपना पूरा, अपना पूजा पाठ और भी ध्यान लगाकर शुरू कर देना चाहिए और ये समझना चाहिए कि आप बहुत किस्मत हैं कि आपने प्रभु की आहट को समझ लिया है। सबसे पहले जानते हैं हम पहला उपाय, पहला संकेत। और जब शिव कृपा होती है तो उस, उसे भविष्य की घटनाओं का पूर्वाभास होने लगता है और खासकर सपने के माध्यम से ऐसा होता है। दोस्तों, जो हमारा चेतन मन है वो हमारा जागने पर सक्रिय होता है और जो अवचेतन मन है वो हमेशा सक्रिय रहता है। और जब हम निद्रा अवस्था में जो भी सपने देखते हैं वो अवचेतन मन ही दिखाता है और जो ये सपने होते हैं वे व्यक्ति की तमाम इच्छाओं, परेशानियों और लालसों, लालसों का परिणाम होते हैं। लेकिन जब व्यक्ति शिव की साधना में लीन रहता है, उपासना में लीन रहता है, तो व्यक्ति का मन मस्तिष्क ऊर्जा से भर जाता है, व्यक्ति की अध्यात्म शक्ति बढ़ जाती है और व्यक्ति की ऊर्जा केंद्रित होती है और विजन पावर भी बढ़ जाती है। और ऐसे में हमारा द ब्रह्मांड में जितनी भी फैली हुई हैं दैविक ऊर्जा शक्तियाँ, वो हम उनके संपर्क में आ जाते हैं। भगवान शिव से उस शाश्वत शक्ति से जुड़ जाते हैं। सपने में ब्रह्मांड में जो भी हमें दिखाई देता है वो हमारे लिए भगवान पूज्य होता है और हमें शिवजी जी का एहसास होने लगता है। हमें भविष्य की घटनाएं अपने सपने में दिखती रहती हैं। ये सिर्फ शिव कृपा से ही संभव होता है। ऐसा माना जाता है कि जब bholenath की कृपा हमारे चीज़ पर रहती है तो हमें सारे संकेत वो सपने में ही दे देते हैं, जिससे हमें उनकी सारी बातों का पता लग जाता है और हमें वाक सिद्धि प्राप्त होती है। और एक वाक सिद्धि वो होती है जो दूसरा उपाय है, वो जो वाणी से बोलते हैं ध्यान के तुरंत बाद मन निर्मल हो जाता है हमारा। और जब हम साधना में लीन रहते हैं तो हमारे में नकारात्मक विचार आने ख़त्म हो जाते हैं। और हम जब भी साधना में गहराई में उतर जाते हैं तो हमारे जो चक्र हैं, विशेषकर आज्ञा चक्र, अनाहत चक्र और विशुद्ध चक्र, वो जागृत हो जाते हैं। भगवान में लीन होने से जो भी हमारी परेशानियां हैं वो हमारी ख़त्म हो जाती हैं और हमारे सिर पर शिव की कृपा होने लगती है। जो हम बोलते हैं वो सत्य होने लगता है। आपकी चेतना जितनी भी होगी वो सत्य होने लगेगी और आपको निर्मलता, मन, मन निर्मल का एहसास होने लगेगा। bholenath के रंग में रंग जाइए, समझिए कि bholenath की कृपा हम पर हो गई है। दोस्तों, लोगों के जीवन में बहुत समस्याएं होती हैं, बहुत परेशानियां रहती हैं, लेकिन आपको इन समस्याओं से दूर रहकर भगवान की पूजा में लीन रहना है, क्योंकि भगवान हमें संकेत दे रहे हैं और हमारा संपर्क उनसे टूटना नहीं चाहिए और भी हमारा उनसे प्रगाढ़ रहना चाहिए। तीसरा है हमारा कि शिव की जब कृपा होती है तो भविष्य की जितनी भी घटना है वो खासकर हमारे भगवान के माध्यम से हमें सपने के माध्यम से मिलने लगती हैं। जो हमारा चेतन मन होता है वो हमारा जागने पर सक्रिय होता है और हमारे बिगड़े काम बनने लगते हैं। और जबकि हमारा अवचेतन जो मन होता है वो हमारा हमेशा सक्रिय रहता है और निंद्रा में हमें सपन में दिखाई देता है जो हमारे साथ होने वाला है। ये सपन जब भी हमें दिखते हैं हमारी लालसा तमाम इच्छा का परिणाम होते हैं। जब वह भगवान शिव की उपासना में लीन हो जाता है, देवतुल्य हो जाता है, तो वो शिव की कृपा उन पर अवश्य ही होने लगती है। जब जो ब्रह्म मुहूर्त में सपने आते हैं वो बहुत अच्छे माने जाते हैं हमारे भविष्य के लिए। और जब हमारी आंखें सुबह सुबह खुलने लगती हैं, ब्रह्म मुहूर्त में खुलने लगती हैं, तो बहुत अच्छा माना जाता है कि हमारे पे साक्षात शिव की कृपा होने वाली है। जब भी हम वाणी बोलते हैं वो सत्य हो जाता है और जितनी भी वाणी हम बोल रहे हैं वो सत्य हो जाता है। जब हम अपनी पूजा में लीन रहते हैं तो हमारे मुख से कुछ निकल जाता है। जैसे ही पूजा अर्चना से हम हटते हैं तो हमारी पूजा से एकदम वो लीन हो जाता है और हमें पता लग जाता है कि हमारे साथ क्या घटना होने वाली है। जब भी आप आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठना है और साधारण सी बात है कि आप जब ब्रह्म मुहूर्त में उठेंगे तो ये एक शिवजी जी का बहुत बड़ा संकेत है कि उन्होंने कहा है कि आप अपनी निंद्रा को त्याग कर भगवान में लगाओ। भगवान की जो ऊर्जा होती है वो ब्रह्म मुहूर्त में बहुत कई गुना हो रही होती है और जब हम अपनी उनकी उपासना में लग जाते हैं तो वो उनकी ऊर्जा हम में व्याप्त हो जाती है। और जब बिना किसी अलार्म के हमारी आंखें खुलती हैं तो हमारा मन चैतन्य बड़ा खिल खिला उठता है। हमें फिर बाद में सोना नहीं चाहिए, हमें उठकर भगवान की पूजा करनी चाहिए। हमें कभी भी शिवलिंग, हमें जब भी सपने में शिवलिंग या शिवालय नज़र आता है तो बहुत ही अच्छा माना जाता है। और जब भी हमें शिवलिंग नज़र आएगा तो सम, समझो हमारे सिर पर भोलेनाथ की कृपा होने वाली है और हमारे साक्ष, हमारे भगवान हमारे साक्षात हमारे साथ हैं। शिवलिंग एक ऐसी चीज़ है, जब भी हम सपन में देखते हैं या शिवजी महाराज भोलेनाथ को हम अपने सपने में देखते हैं तो हमारे साथ ही भोलेनाथ रहते हैं। ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जब हमें पता लग जाता है कि भोलेनाथ की कृपा हमारे पर है, भोलेनाथ साक्षात हमारे साथ हैं, तो इन्हीं संकेतों की वजह से हमें पता लगता रहता है। या सपन में कोई प्रतीक चिन्ह दिखाई दे भोलेनाथ का, सांप दिखाई दे आपको, या त्रिशूल दिखाई दे, या बेलपत्र दिखाई दे, या नंदी दिखाई दे, शिव परिवार दिखाई दे आपको, वो भी बहुत अच्छा माना जाता है। कहा जाता है कि शिव दृष्टि हम पर पड़ गई है और हमारे सारे संकट खट जाएंगे, हमारी जितनी भी परेशानियां भोलेनाथ हमारी सब सही करेंगे और भोलेनाथ हमेशा हमारे सदैव साथ रहते हैं। इन संकेतों से पता लगता है कि भोलेनाथ की कृपा हम पर साक्षात पड़ रही है और भोलेनाथ हमेशा हमारे साथ रहते हैं और इससे हमारी और भी पूजा बढ़नी चाहिए। यदि वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन ऑल पे कर दीजिएगा, जिससे आपको वीडियो मिलती रहे। जय भोलेनाथ। आपका दिन शुभ हो।